हलो दोस्तो नमस्ते आदाब सस्यकाल आपका दोस्त गौरब टेस्ट बुक सुपकोचिक पे स्वागत करता है तो दोस्तो एक बहुत ही बड़ा डाउट आरार भी एलपी नोडिफिकेशन आने के बाद बहुत से लोगों के मन में आया जब उलोंग ने देखा कि सेलेक्शन प हमें समझ में आता है CBT-2 में हमें समझ में आया लेकिन CBAT क्या है तो यह दोस्तो सारा कुछ में आपको लोग क्लियर करूँगा और कोई भी डाउट आपके मन में नहीं रहेगा इससे पहले कि दोस्तों हम लोग शुरू करें एक बाफ़ड़ा वर से इस सेशन के लिंक को श लग्र इस्में टेस्ट में क्या आएगा reasoning आएगा maps आएगी जीके आएगी क्याएगे इसमें आपको अपना common sense यूज करना होगा अपनी speed जो है use करनी होगी ठीक है किस प्रकार से यूज करनी होगी वह भी आप रहे ही आपन बात करेंगे आखेंब को हम लोग भी बनने जा रहे हो तो आप लोगों ने देखा होगा वहाँ पर कि जो आपका विजन कहा गया है six by six कहा गया है उसमें कई सारे टेस्ट भी कहे गया है actually इस टेस्ट के लेने का मतलब यह है कि वो आपको देखना चाहते हैं कितनी बारीकी से आप चीजों को पकड़ते हैं और कितना कंसेंट्रेशन के साथ आप चीजों को यहाँ पर आकते हैं तो सारी चीजें यहाँ पर टेस्ट की जाती है उसी को हम लोग कहते हैं computer based aptitude test क्योंकि दोस्तों यह computer में किया जा रहा है और यह आपके दोस्तों psychology को चेक करता है इसलिए इसको psycho test भी कहते हैं तो psycho aptitude test कहते हैं इसके जो sets होते हैं इनको कहा जाता है battery test ठीक है क्या कहते है battery test कहते हैं अगर last time जिन लोगों ने exam दिया होगा यह तो 30 number का होता है जिन में से दोस्तों आपको जो है दोस्तों number अगर आप अच्छे लाते हो इसमें तो आपके जो है last में addition होते हैं उन number से number में और जो है दोस्तों इसका profit भी आपको मिलता है ठीक है तो चलिए बात करते हैं आखिर इस paper में आता क्या है बहुत डर लगता है सर तो यहां पर कोई बात न पड़ेगा क्या याद रखना पड़ेगा अभी हम बात करते हैं दूसरा है following direction आपको दिशाएं दे दी जाएंगे और दिशाएं आपको दोस्तों याद रखनी है थर्ड आता है depth perception test मतला आप कितना जो है दोस्तों deep में जाके बारीकी से जाके दोस्तों देखते हैं और observe कर देखें दोस्तों आपको पांच प्रकार के इसमें question देखने को मिलेंगे कौन कौन सा एक तो दोस्तों आप लोगों को study the building अभी सिर्फ दोस्तों सिर्फ नाम सुन लीजे क्या होता है कैसे होता है वो मैं बताऊंगा tension बिल्कुल भी मत दीजेगा ठीक है study the building map second कह रहे है picture number combination third कह रहे है railway map fourth कह रहे है picture pair fifth कह रहे है memories the shape ठीक है अब यहां पर देखें कुछ कुछ नाम से भी समझना रहोगा railway map में दोस्तों आपको railway lines दिखा दी जाएंगी और वहाँ पर दोस्तों आप लोगों को station के नाम short form में दिये जाएंगे बाद में आप से पूछा जाएगा होगे तो टोटल कितने हो गए 24 कोशन होगह ना Do you do तो 40 question यह हो गए और इसमें 2 set आते हैं और दोस्तों 12-12 के आते हैं यह भी 24 अब सर आपने बोला कि 2 set आते हैं उनमें 12-12 question आते हैं आखिर इतने question कैसे करेगा कोई उसकी ही हम लोग बात करने आये हैं दोस्तों देखें दोस्तों अब आप सोच रोगे सर यह time हमें समझ नहीं आ रहा है मैंने आपको कहा दो सेट आते हैं पेपर इसमें दो सेट ठीक है इसमें दोस्तों एक होता है इस्टेडिंग क्या होता इस्टेडी और एक होता है दोस्तों जिसमें आपको आंसर करने के लिए समय दिया जता है इस्टेडी के लिए दोस्तों आपको दो मिनट मिल तो आप लोगों को कितना समय मिल रहा है तो आप लोग याद रखेएगा यहां पर चार मिनिट को आप आपको यहां पर समय मिलेगा किसे में इस्टडी दा बिल्डिंग मैप सर हमें यहां पर बिल्कुल नहीं समझ में आ बताईए और क्लियर, चलिए, कोई बात नहीं, मैं आपको study the building map बताता हूँ, यह रहा आपके सामने study the building map, कहोगे सर यह क्या है, यह तो मुझे समझ में नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, सिर्फ आप इसको देखिए और याद कर लीजिए, इसको देखिए और याद कर लीजिए कि कौन सी चीज कहां पर मौझूद है, जैसे अगर आप देखो कि यह दूसरे टाइप का हट है, यहां पर तीसरे टाइप का हट है, अपने mind में रख लीजए, कौन सा हट कहां पर है, क्योंकि एक्जाम में दोस्तो इसको देखने का समय, दो मिनिट मिलेगा, अब आपको हो अच्छे से देख लीजिए कोई चीज छूटे ना अब दोस्तों क्या होगा अगला इस्टेज आएगा कॉशन ये है इसको देख लीजिए आंसर अब करने के लिए आएगा आपको यहां पर आएगा इस प्रकार से अब यह गायब हो जाएगा अब यह आपके स्क्रीन पर नह यह आएगा ठीक है यह कहां पर आएगा तो यह आएगा सी नंबर पर तो इसको आपको सी नंबर देना पड़ेगा और इसको जो है दोस्तों यह कहां पर आएगा यह इधर पर आएगा ना बी नंबर पर तो अब आपको यह ऐसी कॉशन दिखेंगे वहां पर इसको दोस्तो जल्दी-जल्दी करना पड़ेंगा मैंने कहा था दो सट आएंगे मतलब एक ऐसा सेट आगया ऐसा ही एक और एगा तो सेट आएंगे इसको पढ़ने के लिए इसको देखने के लिए दो मिनट मिलेंगे इसको देखने के लिए आपको दो मिनट मिलेंगे यह चोटा सा डाइग्राम है इसलिए आपको दोस्तों लग रहा है कि दो मिनट तो बहुत है मैं तो याद कर लूँगा लेकिन मैं आपको ब देखे, D और E पे कुछ नहीं है, हो सकता है, D और E पे भी कुछ बना दे, तो आपसे D और E भी पूछेंगे, तो टोटल 12 सवाल, इनको आंसर कितने में करना है, तो सिर्फ और सिर्फ 2 मिनट में, मतलब 2 मिनट में आपको आंसर करने हैं, 12 questions के, 2 मिनट देखने का समय, और 2 मिन हमोरी test module study the building map, आपने buildings को याद किया, यह एक प्रकार का है, टोटल हमने 5 प्रकार के देखे थे, टोटल 8 मिनट में लेगा, क्यों, क्योंकि देखे, दोस्तो 2 मिनट यहाँ पे, 2 मिनट यहाँ पे, 2 मिनट यहाँ पे, 2 मिनट यहाँ पे, कितने होगे, 4-4-8, 4 मिनट आपको जालना पड़ेगा, कि grapes को 28 नमबर दिया गया था, torch को 93 नमबर दिया गया था, press को 42 नमबर, यह आपको याद करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, इसके लिए आपको 3 मिनट दिया जाएगा, ऐसे आपको देखे, 3 मिनट दे देंगे, ठीक है, ऐसे दोस्तों, दो आपक को answer करने के लिए उसमें भी 3 मिनट मिलेंगे, कितने मिनट मिलेंगे, 3 मिनट, तीन मिनट को देखने को, 3 मिनट आप answer करने को, अब answer के लिए दोस्तों यह आएगा, अब आप से देखे, torch पूछा है, जिन लोगों को याद होगा, torch का number क्या था, 93, 93 को टिक लगाएंगे, आ अठाइस था तो ग्रेप स्कार्ण अमर अठाइस है टिक लगाए बढ़ते जाए 21 कोशन कर लिजे तीन मिनट के अंदर अन्य था पीछे हो जाएंगे यह याद रखेगा बड़ा स्पीड टेस्ट होता है बारी की से देख रहा है अलपी में यही देखा जाता है फिर इसके बाद दोस्तों similarly मैंने आपको बता है दो स्टडी पेज मिलेंगे ऐसा एक कोशन एक और कोशन ऐसा मिल जाएगा उसमें दोस्तों इसमें किस कोशन पहले पहले में दूसरे में किस कोशन टोटल 42 कोशन कितना समय तीन मिनट आंसर करन यह नहीं रहेगा अब आपको याद करना पड़ेगा कि यह दोस्तों एसो के है यह DET है यह PIR अच्छली दोस्तों इन्होंने क्या बता है यह रेलेवेड पर यह स्टेशन को दख रहा है यह याद करने को बोलते हैं तो आप यहां पर देखा कि एसो के जो है यह दोस्तों ऊपर टॉप पर है एसो के मैंने माइन में याद के लिए कि एसो के ऊपर है फिर डीटी बीच में है और नीचे पी आई आई आर है कॉश्चन फटाक से ऐसे आएगा आपके सामने यह अट जाएगा यह अब यह अट जाएगा तीन मिनट तक इसको टीन मिनट घूर घूर के देख लिए ठीक है अब इसका दोस्तों अभी तो यहां पर सिफ तिनीचेशन दिये 21 एकीस स्टेशन देगा 21 एक्लिस स्टेशन और आपको बताना पड़ेगा कौन सी पॉइंट पर कौन से स्टेशन के नाम दे दिया अब यह कहरा को बताई कौनसे पॉइंट पर तो हम прोज़ पार सब से नीचे था और सब से नीचे कौरर्य में था नहीं और Ci को टेक लगाओगे एसो के कहा था टॉप पर था तो टॉप को टेक लगाओगे यह आपको option में दिया रहेगा यह ध्यान रखिए ऐसे आपको 21 कोश्चन करने हैं तीन मिनट के अंदर आपको इसको समझ में आओगा यह तीसरे प्रकार का है CBAT में ठीक है तो यहां पर total 12 मिनट मिलेगा तीन मिनट दोस्तो question देखने का तीन मिनट आंसर करने का फिर एक और सेट आएगा तीन मिनट रहें अंकल जो है इनके साथ एरोप्लें जुडी लेकिन एरोप्लें किस कलर की ब्लैक कलर की घुल्च का फ्लावर यहां पर लेडी से इंको प्लास दे रखाया यहां फिर एक तीन मिनट तक हुल लिया हमने बहुत अच्छी बात है तीन मिनट तक घूल लिया अब आगे बढ़ते हैं अग दोस्तों आंसर करेंगे अब यहां पर देखें बुढ़े अंकल के सामने कौन थे यह option है चार लगाईए टिक हमने दोस्तों यह तो गायब हो जाएगा अब यह तो दिखेंगा ने यह तो गायब हो चुका होगा अब तो सिर्फ आपके सामने यह रहेगा य लड़की वर कर रही थी लैप्टॉप पर कर रही थी और वह इस प्रकार की दिख रही थी तो इसनको टिक मारेंगे ऐसे दोस्तों आपको 21 प्रीस कोशन मिलेंगे आपको 3 मिनट पर सॉल्व करना होगा समझ गया एक सेट आपको मिलेगा देखने के लिए भूरने के लिए तीन मिनट मिलेंगे आपको आंसर करने के लिए यहां पर समझ में आया होगा आपको यहां पर टोटल 12 मिनट मिलेगा तीन मिनट कोशन देखना तीन मिनट कोशन तीन मिनट कोशन तीन मिनट आंसर 12 मिनट ठीक है तो यह ध्यान रखेगा चार सेट दोस्तों 12-12 मिनट के होते एक सेट होता है आठ मिनिट का तो 12-14-48 और जो आठ जो मिनिट होते हैं तो 56 मिनिट का यह पूरा पेपर होगा यह ध्यान रखेगा ठीक है चलिए अब इसके बाद बात करते हैं दोस्तों पांचवा प्रकार यह पांचवा प्रकार आखरी प्रकार होता है ठीक है जिसमें यहां पर दोस्तों यह साइज देखें डिक्रीजिंग और में याद कर लिजिए यहां पर कुछ इस प्रकार से यह दोनों दोस्तों वालो टाइप कर दिख रहा है यहां पर यह सॉलिट है अब देखें क्या आएगा तीन मिनिट तक घूर लिजे अब इसके बाद आंसर करे यह तो उल्टे वाले तो कुछ कर नहीं नहीं है हमें थोड़ा थोड़ा सा लग रहा है यह उप्षन नहीं लग रहा है इसको टिक्मारिए बाकी को छोड़ दीजिए फिर यहां पर आए तो हमने कहा था चाहिए इंक्रीसिंग ओरमें कौन सा दिख रहा है यहां दो दोस्तों कैसा दिख रहा है यह नीचे की तरफ टील्ट है करने एक त् needing आपको मिलेगा और आंसर करने के लिए तेन मिनट मिलेगा तो ऐसे चार सेट मैंने आपको बताए बारा-बारा मिनिट के होते हैं तो 48 मिनिट हो गया और एक सेट जो पहला वाला सेट होता है वो 8 मिनिट का होता है जिसको हम लोग बैटरी टेस्स केते हैं ठीक है, यह सारे बैटरी टेस्ट है तो उसमें 8 मिनिट तो 48- disp आपके 56 मिनिट का ये पूरा पेपर होगा और ये 30 मार्क्स में से दोस्तों यहां पर नंबरिंग होती है ये ध्यान रखेगा ये पूरा CBAT होता है ठीक है I hope ये दोस्तों आपको जो CBAT को लेके डाउट था मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको पूरी अच्छे तरीके से समझ में आ जाए अगर फिर भी किसी प्रकार का आपको डाउट होता है तो कॉमेंट बॉक्स में आप अपने कॉमेंट को मेंशन कर सकते हम लोग ट्राय करेंगे कि आपके उस सारे डाउट को क्लियर किया जाए जो आपके पास अभी है और जो लोग तैयारी कर रहे है ये लिए तो दोस्तों फडावर से लग जाए और तैयारी में और छोड़िए कुछ भी मत तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन तब तक लिए रखेगा आप अपना ख्याल बाइबाइ टेक एर जैहेंद जैभारत